नमस्कार दोस्तों, क्लस सेवन तुमारा स्टेट बोर्ड मैथेमेटिक्स चाप्ट नुमबर 3 यद्सीएफ एंड लसीएफ नेक्स्ट पॉइंट है कंपोजिट नुमबर यह पॉइंट शुरू करने से पहले आप सभी कौन रधे चैनल के सबस्क्राइब करें घ्यर्ड बर करें और बिल आपनी प्रेस करें जिस से की आने वाले वी वीडियो का आपको Valerie Commissioner अब देखिए कंपोजिट नुमबर कैं अब जिनके मिनिमाम् त्री फ्रेक्टर्स होते हैं जिस नुमबर के minimum 3 factor या हम उन्हें कहेंगे divisors कम से कम different अलग-अलग 3 divisors होने चाहिए तो उन्हें हम कहते हैं composite numbers अब देखिए हमने अगर ले लिया 10 तो 10 को 1 से divide होता है 1 factor हो गया उसका divisor हो गया 1 के बाद आता है 2 2 के बाद 5 और 10 तो यह हो गए 4 minimum 3 होने चाहिए 3 से आगे भी हो सकते हैं तो minimum divisors are 3 तो यह 10 जो है वो composite number है क्योंकि 3 से ज़्यादा इसके divisors है अगर हम number ले लियें suppose 5 तो 5 के देखिए divisor 1 और 5 यही दो आता है तो यह composite number नहीं है यह prime number होता है अब देखिए जो number prime होता है वो composite नहीं होता और जो composite होता है वो prime number नहीं होता क्योंकि prime number के सिर्फ दो factor होते हैं और composite number के minimum 3 होते हैं 3 यह 3 से ज़्यादा अब इन में देखिए 1 जो number है अब 1 के कितने factors हैं देखिए कितने divisors हैं 1 का 1 ही divisor है 2 भी नहीं है और 3 भी नहीं है तो 1 is not composite not prime neither prime nor composite prime भी नहीं है और composite भी नहीं है ऐसा एक ही number है वो है 1 next अब point आता है HCF या उसे हम कहते हैं GCD HCF कहाता है highest common factor या greatest common divisor factor भी और divisor भी देखिए अब हम 15 और 20 के divisors लेंगे अब देखिए 1 सभी का divisor होता है तो 1 हमें लिखना है फिर उसके बाद 15 का divisor आगे का 3, 5 और 15 20 के divisors देखिए 1, 2, 4, 5, 10 और 20 अब इन में हमें common find करना है common diviser और फिर उसके बाद greatest मतलब दोनों में common 1 है फिर उसके बाद 5 है अब आगे common कोई भी नहीं है और वो greatest होना चाहिए तो 1 और 5 में कौन सा greatest है वो है 5 तो 15 and 20 का HCF तो हम ऐसे लिख सकते हैं HCF और 15 and 20 is 5 20 और 15 का HCF highest common factor 5 आता है अब देखें highest common factor क्यों कहा गया है क्योंकि 5 भी factor है दोनों का 5K factor के form में भी हम 15 को लिख सकते हैं 5 into 3 तो 5 factor भी है और divisor भी है इसलिए हम factor भी कह सकते हैं और divisor भी कह सकते हैं तो highest होना चाहिए वो जो भी factor या divisor है वो दोनों का highest होना चाहिए अगर तीन नमबर से हैं तो तीनों में भी वो आएस्ट होना चाहिए तीन नंबर मैंने यहाँ पे ले लिए है देखे 30, 40 और 50 अब हम इसे डिवाइजर फाइंड करके इनका हसे फाइंड करेंगे तो देखे 30 के डिवाइजर 1, 2, फिर उसके बाद 3, 5, 6, 10, 15 और 30 40 के डिवाइजर देखे 1, 2, फिर उसके बाद आता है 4, 4 के बाद 5, 5 के बाद 8 फिर उसके बाद 10, फिर 20 और 40 50 के देखे 1, 2 आएगा फिर उसके बाद 5 आएगा 5 के बाद 10, फिर आएगा 25 और फिर आएगा 50 अब इन डिवाइजर में common हमें find करना है पहले तो फिर अगया 10 अब कोई भी कॉमन नहीं है तो सबसे हीस्ट कॉमन कोन है तो है 10 तो इनका चैसे अगया 10 अब यह एक मित्टड हो गई जिसे हम जह फैक्टर है वह डिवाइड का मतलब कर सकते हैं दूसरी एक मितड़ है प्राइम फैक्टरिशन मितड़ की जो हमें एचञेकर करने में मदद कार है अवी दिकए 10 प्राइम फैक्टर्स क्राइं करने हैं तो इसके पहले हम फैक्टर्स कै अवह तेखेंगे फिर उसके बाद हम prime factorization method देखेंगे अब देखें, prime factors 32 number हैं, जिसके हमें prime factors find करना है तो अभी क्या करना है, देखें जो prime numbers है, serially सबसे smallest 2, 3, 5, 7 इन से हमें इस number को divide करना है अब कौन से number से, जो सबसे smallest prime है पहले उससे divide करो अब 2 से divide होता है, क्या आप पहले आप चेक करें 2 से divide होता है, तो 2 से divide करें 216 जा 32 अब 16 को फिर कौन से number से divide होता है, 2 से तो 2 से divide करें, 28 जा फिर 2 से होगा, 24 जा 8 फिर 22 जा 4 फिर 21 जा, 232 के ये prime factors हो गए अब suppose हमने number ले लिया 50 अब इसके हमें prime factor find करने है तो 2 से divide होता है, फिर उस आता है 25 अब देखें, 2 से divide 25 को नहीं होता फिर 3 से भी नहीं होता आगे का number 5 तो 5 से divide करना है, 5, 5 जा 25 फिर 5 को 5 जा 5 5 को 5 से divide होता है, 5 जा 5 जा 5 यहां पर बनाएगा अब ये जो number है 50 के देखें, 50 is equal to 255 ये जो number है ये number 50 के prime factors है 2 into 5, multiply करें 10, 10 into 5, 50 आता है अब 32 के prime factors देखें 32 is equal to 2 into 2 into 2 into 2 into 2, 1, 2, 3, 4, 5 times 2 into 2, 8 8 into 2, 16 16 into 2 sorry, 2 into 2, 4, 4 into 2, 8 8 into 2, 16 16 into 2, 32 तो हम answer आएगा 32 तो ये ओगे prime factors तो आप अभी को आप सभी को prime factors जो है वह अभी आपको solve करने आएंगे जो practice 11 है उसमें पूचा गया है factorize the following numbers into primes ऐसा दिया गया मतलब पूचा गया तो prime factor उनके find करिए और उनको ऐसे formula लिकिए 255 तो 255 ये factor होगी ये से भी divisor भी है और factor भी है लेकिन factor के form में लिखना है मतलब ऐसे multiplication के form में लिखना है जिनका multiplication करने के बाद वो number आता है अब next point है factorization method to find HCF highest common factor find करने के लिए factorization method अब हम ती numbers लेते हैं या पिर पहले दो number लेंगे 30 और 40 suppose तो 30 के हमें prime factors और 40 के भी prime factors find करने हैं आप देखे 30 के prime numbers 2 से हमने 30 को divide कर लिया तो 15 आएगा फिर 3 से divide होगा 3, 5, 15 5 को 5 से divide होगा 5, 5, 5 40 को 2 से divide होगा 2, 2, 4, 2, 0, 0 फिर 2, 1, 0 2, 2, 0, 0 2 से divide करो 2, 5, 10 5, 1, 5 अब इनको लिखे prime factors के form में 30 is equal to 2 into 3 into 5 और 40 के लिखे 2 into 2 into 2 into 5 अब हमें find करना है highest common factor अब देखें यहां पे confusion मत करिए diviser जब थे ना तब हमें highest find करना था मतलब यह की find करना था जो highest था हो HCF था लेकिन अब यहां पे HCF में हमने factors find किया है 30 के सभी factors और 40 के सभी factors तो जब हम factors find करेंगे तब हमें क्या करना है कि दोनों के जो भी common factor है उनके बदले में यहां पे एक लेना है अब देखें यहां पे 2 है multiply करो अगले factor से अब देखें यहां पे 5 है और यहां पे भी common है तो यहां पे low दोनों के बदले एक बार दोनों के बदले एक बार और इन दोनों के बदले एक बार हमने ले लिया तो उनको underline करो फिर इनको अभी count नहीं करना है फिर इनको इनको count कर लिया अभी common कोई है नहीं यहां पे 3 है यहां पे कोई है नहीं तो 2 into 5 10 तो हमें पता था पहले कि 10 को इन दोनों से डियाड होता है और हो HCF होगा highest common factor 20, 30 और 40 का होगा अब हम जो smallest number होते हैं उनके highest common factor orally भी find कर सकते हैं शबोज हमने ले लिए 15 और 20 इनका highest common factor 5 है 5 को इन दोनों से डियाड होता है 5 से इन दोनों को जियाड होता है 5 ही highest है नाई जिसे इन दोनों को जियाड होगा 5 से बड़ा greater अब हमणे ले लिया 30 और quickest 90 अब इन دोनों का highest coin factor क्या है 30 और 90 से तो 30 से 90 को डियाइड होता है तो इन दोनों में 30 जो होता है वो HCF होता है और ध्यान रखिए कि बड़ा जो नमबर होता है ये LCM होता है अगर किसी नमबर से दुसरे नमबर को डियाइड होता है तो उनमें जो चोटा नंबर होगा और ग्रेटर नंबर एल्सेम होगा अब अगर हमें ऐसा दिया गया है कि 17 और 15 का हिएस्ट कॉमिन फेक्टर फाइंड करिए 17 और 15 आप देखे 17 के प्राइम फेक्टर वन और 17 यहीं दो आता है क्योंकि यह प्राइम नंबर है अभी प्राइ 17 इंटु 1 तो 17 के फैक्टर हो गया है फुप्टिन के देखे हमने लिया था 3 मैं प्राइम फेक्टर तॉ अब इनमें कॉममन क्या है देखे 3 इंटु 5 यहां पे 1 इंटु 7 कोमन तो कुछ है नहीं लेकिन आइस्ट कॉमन फेक्टर लेते समय अगर कॉमन फेक्टर हमें कोई भी नहीं मिला है दोनों में तो one जो होता है वो सभी का प्रक्टर होता ही है तो one दोनों में common आता है इसलिए हमें इनका highest common factor लेना है one अब अगर तीन नमबर दिए गए हो 40, 60 और 75 तो देखिए 40 के prime factors 60 के prime factors और 75 के भी हमें prime factors find करना है तो यह आप अब आसाने से find कर सकते हैं तो इसलिए मैं इस step को तोड़ा skip करता हूँ तो देखिए हमने यहां पे prime factor जो है वो find कर लिये है 2 फिर 2 5 अब तीनों भी नंबर के prime factors हमने यहां पे find कर लिये तो एचिक फैंड करने के लिए थीनों में common factor हमें यहां पर लेने होते हैं जो भी common आप देखिए टूटू यहां पर टू नहीं है तो चेकर ना नहीं है फ्वाई और five तीनों में common five आता है तो इनका हो गया फाइव अब कोई भी नंबर जो है कौमन नहीं है यहाँ पे फाइव है यहां पे नहीं थरी Ihindion domain है लेकिन यहां पर नहीं है टोटु यहां पर भी है यहां पर भी है लेकिन इ Дав bisa तो ्वर्ण करने के लिए हमें तीन नंबर हों या दस हो कितने भी हो सभी